सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Career Gyan पर। एक बार फिर हम हाजिर है आपके लिए इस सप्ताह की यानी कि अट्ठारह फरवरी दो हज़ार उन्नीस से तीन मार्च दो हज़ार उन्नीस तक की सात बड़ी भर्तियों की अपडेट लेकर। जी हाँ दोस्तों, ये भर्तियाँ अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग पोस्ट के लिए निकली है। ऑल इंडिया की ये वैकेंसीज हैं। सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स इन भर्तियों पर लास्ट डेट से पहले पहले अपनी एलिजिबिलिटी और चॉइस के अकॉर्डिंग आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इन भर्तियों पर आवेदन करने के लिए क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, कितनी यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज है जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं, कितनी सैलरी उनको सक्सेसफुली रिक्रूट होने के बाद प्रोवाइड की जाएगी, क्या यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है जिसके तहत आपका चयन किया जाएगा, कौन सी भर्ती के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ीस जमा करनी है और कौन सी के लिए नहीं करनी है, क्या डेट्स हैं जिनसे पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो और कैसे आप आवेदन कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इन भर्तियों की पूरी जानकारी। फर्स्ट नंबर की जॉब नेहरू युवा केंद्र संगठन के अंदर निकली है, जहां पर पोस्ट का नाम है volunteers. Total number of vacancies यहां पर बारह हज़ार हैं, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। कैंडिडेट्स का कम से कम दसवीं क्लास पास होना जरूरी है इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए। एज लिमिट यहाँ पर आपकी अट्ठारह से उनतीस साल रखी गई है, जिसकी गणना एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से की जाएगी। सैलरी आपको रुपये पाँच हज़ार पर मंथ के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस आपको यहाँ पर इस भर्ती में जमा नहीं करानी है। सिलेक्शन यहाँ पर आपका इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट सोलह फरवरी दो हज़ार उन्नीस थी, वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट तीन मार्च दो हज़ार उन्नीस है। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को नेहरू युवा केंद्र संगठन की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है N Y K S dot N I C dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको सेकंड नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है वेस्ट बंगाल पुलिस के अंदर। पोस्ट का नाम है यहाँ पर warder. Total number of vacancies आठ सौ सोलह है, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट्स का कम से कम बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है किसी वेल रिकॉग्नाइज बोर्ड या फिर स्कूल से। एज लिमिट यहाँ पर आपकी अट्ठारह से सत्ताईस साल रखी गई है, जिसकी गणना एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से की जाएगी। सैलरी आपको रुपये पाँच हज़ार चार सौ से पच्चीस हज़ार दो सौ के बीच में प्रोवाइड करा दी जाएगी।
एप्लीकेशन फ़ीस आप कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए रुपये दो सौ बीस आवेदन शुल्क है। वहीं S C S T category candidates के लिए केवल बीस रुपये आवेदन शुल्क है as a application processing fees. ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग या फिर चालान फॉर्म के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका pre written examination, physical standard test and physical efficiency test, final written examination और पर्सनैलिटी टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस थी, वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट चौदह मार्च दो हज़ार उन्नीस है। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट को वेस्ट बंगाल पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है W W W dot W B police dot G O V dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन कर लेना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको थर्ड नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है कर्नाटका पुलिस के अंदर। पोस्ट के नाम है यहाँ पर जेलर और warder. Total number of vacancy छः सौ बासठ हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट्स का कम से कम दसवीं क्लास पास होना जरूरी है या फिर बारहवीं क्लास या फिर कोई ग्रेजुएट डिग्री पास होना जरूरी है किसी वेल रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। एज लिमिट यहाँ पर आपकी बीस से छब्बीस साल रखी गई है। सैलरी आपको रुपये पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ और रुपये सत्रह हज़ार छः सौ पचास से बत्तीस हज़ार के बीच में प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस आप इस प्रकार से जमा करा सकते हो। G M two A, two B, three A, three B के लिए रुपये दो सौ पचास आवेदन शुल्क निर्धारित है। वहीं S C S T C A T zero one के लिए रुपये सौ आवेदन शुल्क निर्धारित है। ये आवेदन शुल्क आप चालान फॉर्म के माध्यम से H D F C bank की किसी भी शाखा में या फिर पोस्ट ऑफिस में जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका written test, physical efficiency test, physical standard test और विवा वोस टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट इक्कीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस थी, वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट नौ मार्च दो हज़ार उन्नीस है। फीस आप ग्यारह मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले पहले जमा करा सकते हो। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को कर्नाटका पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है K S P dot G O V dot in या फिर W W dot Karnataka prisons dot in. In website में से किसी एक वेबसाइट को ओपन करके आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको फोर्थ नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के अंदर। पोस्ट का नाम है यहाँ पर apprentice. Total number of vacancy चार सौ छियासठ हैं, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट्स का I T I पास होना ज़रूरी है या फिर कोई डिप्लोमा या फिर टेंथ क्लास या फिर बी ए या फिर बी एस सी या फिर बी कॉम की डिग्री का होना ज़रूरी है। इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एज लिमिट यहाँ पर आपकी अट्ठारह से इक्कीस साल रखी गई है। सैलरी आपको ऑर्गेनाइजेशन के रूल के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस आपको इस भर्ती पर जमा नहीं करानी है। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट सोलह फरवरी दो हज़ार उन्नीस थी। वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट आठ मार्च दो हज़ार उन्नीस है। रिटन टेस्ट आपका चौबीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को कंडक्ट कराया जाएगा। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है W W W dot I O C L dot com. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको फिफ्थ नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर। आई ए एस और I F S exam यहाँ पर यू पी एस सी कंडक्ट कराने जा रहा है, जिसके तहत बहुत सारे खाली पदों को भरा जाएगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर नौ सौ छियासी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट के पास ग्रेजुएट डिग्री होना जरूरी है, या फिर बी एस सी की डिग्री, या फिर बी ई की डिग्री, या फिर बी टेक की डिग्री होना जरूरी है। इन एग्जाम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए एज लिमिट यहाँ पर आपकी इक्कीस से बत्तीस साल रखी गई है। सैलरी आपको U P S C rules and regulation के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फीस आप कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि जनरल और ओ बी सी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए रुपये सौ आवेदन शुल्क निर्धारित है। वहीं S C S T category candidates के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं है। ये आवेदन शुल्क आप debit card, credit card, net banking या चालान फॉर्म के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका pre written test, main written test और इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट उन्नीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस थी। वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट अट्ठारह मार्च दो हज़ार उन्नीस है। प्री एग्जाम की डेट दो जून दो हज़ार उन्नीस है। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि U P S C online dot N I C dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको सिक्स्थ नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है आंध्र प्रदेश डिस्ट्रिक्ट सिलेक्शन कमेटी के अंदर। पोस्ट के नाम है यहाँ पर school assistant, special education, T E T cum T R T. Total number of vacancy छह सौ दो हैं, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप नोटिस से रीड कर सकते हो। एज लिमिट यहाँ पर आपकी अट्ठारह से चौवालीस साल रखी गई है। सैलरी आपको ऑर्गेनाइजेशन के नॉर्म्स के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी।
एप्लीकेशन फ़ीस सभी के लिए यहाँ पर एक सौ पचास है, जो कि आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट पच्चीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस है। वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट बारह मार्च दो हज़ार उन्नीस है। टेस्ट आपका पंद्रह मई दो हज़ार उन्नीस को लिया जाएगा। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को Andhra Pradesh district selection committee की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है school E D U dot A P dot G O V dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब हम आपको सेवन्थ यानी कि लास्ट नंबर की जॉब के बारे में बता दें जो निकली है मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर। पोस्ट का नाम है यहाँ पर medical officer. Total number of vacancies एक हज़ार पैंसठ है, जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म मंगाए जा रहे हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रूप में कैंडिडेट्स के पास किसी एम बी बी एस डिग्री का होना जरूरी है। एज लिमिट यहाँ पर आपकी इक्कीस से पैंतालीस साल रखी गई है। सैलरी आपको रुपये पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार सौ के बीच में प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस आप कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो, जैसे कि S C S T of domicile of Madhya Pradesh candidates के लिए रुपये पाँच सौ आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम के माध्यम से किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट इक्कीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस थी। वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट पाँच मार्च दो हज़ार उन्नीस है। हार्ड कॉपी एप्लीकेशन फॉर्म आप बारह मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले पहले सबमिट कर सकते हो। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है W W W dot M P P S C dot N I C dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इन भर्तियों के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन करके पूरी डिटेल उनमें से रीड कर सकते हैं। प्लस आपको वहीं पर अप्लाई ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिंक भी दिए गए हैं, जिनके माध्यम से आप लास्ट डेट से पहले पहले सिंपली अप्लाई ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों अगर अब भी आपके मन में इन भर्तियों से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे ऐसी ही बिग रिक्रूटमेंट की अपडेट अपने इस चैनल पर आपके लिए डेली बेसिस पर अपलोड करते हैं।